पुलिस के लिए सिरदर्द बन चुके एटियम लूट गैंग का परदा फाश करने में आखिरकार पुलिस को सफलता मिल गई है बीतित दिनों इसी गैंग ने मुरादाबाद और संभल में एटियम काट कर लगबग 26 लाग की लूट की थी और ये गैंग लगातार अन्यजिलों में भी सक्रिय था उसका तरगना वूटी ने सारे प्लान को इस्थियूर किया आसित तंभल का रहने वाला है नकासा थाना चेट का ये तिहाड जेल में बंद हुआ था 2011 में हत्या कजूर में बन था वहां पे इसका पर्चे हुआ राहिल उर्फ आजाद से वहां पे उसके तिहाड जेल के अंदर ही उसका साथ ही उससे परकित हो गया और उसके बाद ये लोग बाद में भी आना जाना इन्हां आपस में मिलना जुनना जारी रहा अभी लागड इसरत जो बदाईउं का रहने वाला है उसे भी इन्हों ने चचा की तो इसरत ने बताया कि उनके कॉंटेक्ट में सारुख नाम का लड़का है जो एटियम काटता है बहुत बढ़िया एटियम काट लेता है तो उसको मिल करके इन लोगों ने राहिल आजाद आसिफ इसरत स सारुख इन सबने मिल करके एक प्लान बनाया और दस बारा दिन पहले घटना संभल में करने से दस बारा दिन पहले वो लोग संभल में आए और उसे बाद सारुख ने राहिल आजाद को जो डाई बनाने का काम करता है और दसवी तक पढ़ा हुआ वेक्टी है तो उसको करता है वहां से खुल जाएगा पूरा लाकर खुल जाएगा और पूरा पैसा उसमें से निकल जाएगा ये लोग इसकी एक्सपर्टीज के लिए एक मोटी चदर भी खरीद के लाए और उसके बाद उसको लगातार काट करके राहिल आजाद होगेरा ने इसको प्रेकिस किय जेल में भी सजा काट चुके गैंग का सरगना संभल ने वासिय आसिफ ने अपने साथियों के साथ मिलकर संभल और मुरादाबाद में एटीम से 26 लाक की लूट की थी बता दे कि आरोपियों ने सबसे पहले 20 जून को संभल के थाना नखासा से 10 लाक की लूट की उसके बाद 5 जुलाई को मुरादाबाद के सिविल लाइंस छेत्र से 16 लाक की लूट की इससे पहले गैंग का सरगना आसिफ 2011 में हत्या के आरोप में तिहार जेल भी जा चुका ह अगला प्लान बनाया कि इस बार हम लोग कई ATM में टार्गेट करेंगे काटने का उसके 10-12 दिन बाद इन लोगों ने ये लोग पुना इकठा हुए वहीं जोया में जो बनपड़ी फैक्ट्री थी वहाँ पे इकठा हुए जिसमें आसिफ, सारुक, इसरत और ये राहिल, र पूरे एडिया में लोग साम तक घुनते रहें और उसके बाद ये तैकिया इन लोगों ने कि जो इसरत और सारुक है, ये संभल में अब ATM काटेंगे, वहाँ जाएंगे और जो बाकी चार लोग है, वो मुराधाबाद में काटेंगे और काटने के बाद आ करके इन लोग इ उनकी ग्रिपतारी हुई, बाकी बचे हुए लोग जो मुराधाबाद में थे, आसिफ, रिजवान, सौकीन, उर्सानू, राहिल, आजाद, इन लोगों ने वहाँ पे ATM काटा, जो सिविल लाइन, आसियाना कालोनी, काट रोड मुराधाबाद में ATM था, उसको वहाँ पे रहा, और अंदर सौकीन, नहीं, अंदर राहिल उर्फाजाद, अंदर राहिल उर्फाजाद जो है, वो गया, आज वहाँ जाकर के उसने ATM को काटा, इसी बीच में दो वहाँ पे बैया, जो उसके वो थे, चौकीदार, वो आ गए जिसको रिजवान ने रोक लिया, कंधे प जो यह राहिल आजाद है, इसने पूरी ATM कटींगी और वहाँ से 16,00,00 रुपए ले करके, यह लोग गाड़ी में रखें और इधर आ रहे थे, संभल की तरफ तो देखें, यहाँ पुलिची गाड़ी